नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Aadhaar Classes में। साथियों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए परीक्षा की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक। साथियों, आज हम लेकर आए हैं आपके लिए नीति आयोग और जीएसटी। ये दो टॉपिक ऐसे हैं साथियों, आपको परीक्षा में एक नंबर दिलाकर ही रहेंगे। साथियों, आप हमारी वीडियो पूरी देखना, आपको एक नंबर कुछ ही मिनटों में आपको एक नंबर मिल जाएगा। साथियों, परीक्षा में एक नंबर के लिए आता ही है, और कहीं कोई सी भी परीक्षा हो, लगाकर पैट से और छोटे से एग्ज़ाम से लगाकर आपके बड़े लेवल तक आपको एक नंबर यहाँ से उपलब्ध हो जाएगा। साथियों, चलते हैं टाइम वेस्ट न करके अपनी क्लास की ओर। साथियों, ये है आपका नीति आयोग। यदि मैं बात करूं नीति आयोग, नीति आयोग का पूरा पुराना नाम योजना आयोग था। ठीक है साथियों, इसका गठन जो हुआ था हमारा 1 जनवरी 2015 को हुआ था। ठीक है साथियों, और इसका मुख्यालय हमारा नई दिल्ली में गठित किया गया। ठीक है, यदि मैं बात करूं इसके जो अध्यक्ष हैं वो हमारे रहते हैं प्रधानमंत्री। अभी अब अभी वर्तमान में सरकार चल रही है भारत सरकार एनडीए की, मतलब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। ठीक है, आगे जिसकी भी सरकार होगी उसके जो प्रधानमंत्री होंगे वो ही नीति आयोग के अध्यक्ष होंगे। ठीक है साथियों, नीति आयोग के अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। ठीक है, उसके बाद मैं बात करता हूँ यहाँ पर प्रथम उपाध्यक्ष। प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया हैं। ठीक है, अरविंद पनगड़िया। ठीक है, पहले अध्यक्ष उपाध्यक्ष थे अरविंद पनगड़िया। प्रथम सीईओ, ठीक है, प्रथम सीईओ हैं सिंधु श्री खुल्लर। ठीक है, सी आया श्री लगा दो। ठीक है, सी मतलब श्री, और उप, उप मतलब उप, उप प्रथम पहला, पहली बार पानी गढ़ में, पहली बार पानी आया गढ़ में। ठीक है, ऐसा याद कर सकते हो, पहली बार पानी आया, पहली मतलब पहली बार आया, पन पानी, पन मतलब पानी, और गढ़ मतलब गड़िया, है ना, पान गड़िया। ठीक है, ऐसा आप याद कर रख सकते हो। ठीक है, उसके बाद मैं बात करता हूँ उपाध्यक्ष की। प्रथम उपाध्यक्ष सुमन श्री सुमन के वैरी। ठीक है, डॉक्टर सुमन के वैरी, ये हैं डॉक्टर सुमन के वैरी उपाध्यक्ष। ठीक है, उसके बाद नए सीईओ, नए सीईओ हैं बी बी आर सुब्रमण्यम। ठीक है, नए सीईओ सुब्रमण्यम। ठीक है, सी यहाँ पर सी प्रोवाइड, सी जो सिंबल है यहाँ पर फाइंड करता है सुब्रमण्यम, सी फॉर सुब्रमण्यम। ठीक है, ऐसे याद रख सकते हो आप। उसके बाद मैं बात करता हूँ, देखो अधिकार क्षेत्र रहता है भारत सरकार के भी अंडर में। ठीक है, अब मैं बात करता हूँ नीति आयोग एक गैर संवैधानिक निकाय है। ठीक है, एक तो होता है संवैधानिक, ठीक है, और एक होता है गैर संवैधानिक। तो यहाँ पर जो नीति आयोग है वो गैर संवैधानिक निकाय है, ठीक है, ये यहाँ पर लिख दिया था मैंने। नीति आयोग योजना आयोग की तरह कोई वित्तीय आवंटन नहीं करता है, ठीक है, योजना आयोग से अलग है ये, है ना, वित्तीय आवंटन नहीं करता, ठीक है, पहले योजना आयोग करता था, ठीक है, पुराना नाम योजना आयोग था इसका, योजनाओं में आवंटित करता था अपने वित्तीय खर्चा जो भी है, है ना। अब मैं बात करता हूँ जीएसटी, ठीक है साथियों, जीएसटी के बारे में बात करते हैं। जीएसटी जीएसटी की सबसे पहले मैं फुल फॉर्म बता देता हूँ। जीएसटी की full form goods goods and service, ठीक है, goods and service service tax, ठीक है, T E T A X, ठीक है, टैक्स, ये होती है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म। यहाँ पर बात कर लेता हूँ गुड्स एंड सर्विस टैक्स शक्ल है, ठीक है। उसके बाद स्थापना की बात करते हैं। जीएसटी की स्थापना जो हुई थी 12 सितंबर 2016 को हुई थी, ठीक है, 12 सितंबर 2016 को स्थापना हुई और लागू जो हुआ था जीएसटी यहाँ पर 1 जुलाई 2017 से भारत में लागू हो गया था, ठीक है साथियों। यदि भारतीय संविधान के अनुच्छेद में बात करी जाए जीएसटी की, ठीक है, जीएसटी परिषद जो अनुच्छेद है वो है आपका दो सौ उनासी ए, ठीक है, two seven nine, two hundred seventy nine A, ठीक है, गुड्स सर्विस टैक्स का अनुच्छेद, ठीक है, भारतीय संविधान में दो सौ उनासी में प्रोवाइड है, ठीक है साथियों। संशोधन की बात करी जाए, अमेंडमेंट, अमेंडमेंट जो होता है इसका एक सौ एकवां संविधान संशोधन था, ठीक है, एक सौ एकवां संविधान संशोधन जीएसटी का है, ठीक है साथियों। साथियों कुछ प्रोडक्टों पर यहाँ पर दरें प्रोवाइड की गई हैं, जैसे उद्योग क्षेत्र, वस्तु उद्योग, या मान लो कुछ अन्य वस्तु जैसे फूड सर्विस टैक्स में, फूड में, है ना, ये ये सभी में इनमें कुछ परसेंटेज तौर पर टैक्स लगाए गए थे। तो वो साथियों दरें हैं, जो टैक्स हैं वो दर हैं पांच प्रकार की, ठीक है, पांच प्रकार की दर हैं। एक है ज़ीरो परसेंट, ठीक है, पाँच परसेंट और बारह परसेंट, अट्ठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट, ठीक है साथियों। ये पांच प्रकार की दरें हैं जो हमको वस्तुओं पर दी जाती हैं, ली जाती हैं, हैं, कुछ वस्तुओं पर दी जाती हैं, है ना। देखो यदि मैं बात करता हूँ मॉडल, कहाँ के मॉडल से हमारा ये जीएसटी लिया गया है। सबसे पहले मॉडल की बात करी जाए देखो कनाडा देश से आधारित है, ठीक है। हमारी जो जीएसटी जो प्रोवाइड की गई है हमको, जीएसटी लागू की गई थी भारत में, वो कनाडा देश से आधारित है, ठीक है, कनाडा देश से आधारित है। यदि मैं बात करूं जो जीएसटी बनाने का सुझाव जो दिया था, जीएसटी बनाने के लिए समिति जो बना ब-, थी वो थी विजय केलकर समिति, ठीक है। इन्होंने अपनी, अपनी समिति में बना, समिति में कहा कि जीएसटी भारत में लागू होनी चाहिए, ठीक है, विजय केलकर समिति, ठीक है। जीएसटी का मुख्यालय नई दिल्ली में, ठीक है, जीएसटी का मुख्यालय नई दिल्ली में हुआ। यदि मैं बात करूं जीएसटी की, गुड्स सर्विस टैक्स, ठीक है, जीएसटी है गुड्स सर्विस टैक्स, वो मैंने पहले ही बता दिया था आपको। जीएसटी पारित प्रथम राज्य भारत का, भारत के किस राज्य में, देखो ऐसे क्वेश्चन बनता है, भारत के किस राज्य में जीएसटी लागू हुई, ठीक है, सर्वप्रथम किस राज्य में जीएसटी लागू हुई, तो वो कौन सा है, असम। भारत के असम राज्य में सर्वप्रथम जीएसटी लागू हुई। यदि मैं बात करूं जीएसटी के जो नंबर होते हैं, नंबर वो पंजीकरण संख्या जो आती है वो कितने डिजिट की होती है। देखो साथियों, जीएसटी पंजीकरण संख्या जो होती है वो पंद्रह नंबर की होती है, ठीक है, पंद्रह नंबर की होती है। जीएसटी लागू करने वाला भारत जो है हमारा वो एक सौ इकसठवां देश है, ठीक है। विश्व में हमारे काउंटिंग जो है हमारे देश में जो लागू हुई थी जीएसटी, उसका नंबर एक सौ इकसठवां है, ठीक है। उसके बाद बात करता हूँ जीएसटी वर्तमान अध्यक्ष। जीएसटी के वर्तमान अध्यक्ष हैं हमारे वर्तमान अध्यक्ष निर्मला सीतारमन, ठीक है, निर्मला सीतारमन, ठीक है, ये हैं निर्मला सीतारमन। प्रारूप समिति के अध्यक्ष है ना असीम दास गुप्ता, ठीक है, प्रारूप समिति के अध्यक्ष हैं हमारे असीम दास गुप्ता, ठीक है। ये अगर मैं यदि मैं बात करूं जो टैक्स होता है, टैक्स दो प्रकार का होता है, ठीक है, टैक्स दो प्रकार का होता है, एक तो होता है प्रत्यक्ष कर और एक होता है अप्रत्यक्ष कर, ठीक है। कर दो प्रकार के हैं, प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष, ठीक है। ये हमारा जो जीएसटी है वो, वो है हमारा अप्रत्यक्ष कर, ठीक है। कैसा प्रत्यक्ष कर है, अप्रत्यक्ष कर, और अप्रत्यक्ष कर और बहुस्तरीय गंतव्य पर आधारित है ये, ठीक है। जीएसटी के प्रकार देखो, जीएसटी तीन प्रकार के होते हैं, एसजीएसटी, सीजीएसटी और आईजीएसटी, ठीक है। ये होते हैं हमारे तीन प्रकार, एस, ठीक है, एस, एस सी आई, ठीक है, एस सी आई, ये तीन प्रकार के कर होते हैं, ठीक है साथियों।
यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो साथियों हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। यदि आप आपने हमारे बेल आइकन को नहीं दबाया है, बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि अगला क्लास का नोटिफिकेशन आप पर टाइम पर पहुंच जाए। साथियों ये ऐसी वीडियो हम डालते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you so much.